अरे मोगली, तुम तो इंसानी बच्चे पूरे, फिर तुम क्यों शेर से इतना डरते हो, तुम तो पेड़ पर भी चड़ सकते हो अरे नहीं बगीरा, ऐसा कुछ भी तो नहीं है, मैं किसी से भी नहीं डरता हूँ तुम डरते हो मोगली, मुझे सब पता है, मैंने डर तुमारी आँखों में देखा है अरे बल्लू, तुम भी शुरू हो गए हो, अच्छा तो होने दो, शेर से सामना, मैं भी बता दूँगा, मोगली किसी से नहीं डरता अरे ये बगीरा और बल्लू, दोनों बहुत मजाक उड़ाते है, अब मुझे जल्दी उस शेर का सामना करना ही होगा बल्लू को तुम्हें देख ही लूँगा, अब कभी मधुमक्खी का रस नहीं पिलाऊंगा कौन हो तुम और मेरे सामने क्या कर रहे हो, चलो हटो, यहां से मुझे जाने दो, मेरा रास्ता छोड़ो मोगली मुझे तुम्हारी मदद की जरूरत है, मेरी मदद करो, मेरी पत्नी को बचा लो, मेरी मदद करो मैं केसे तुम्हारी मदद कर सकता हूँ? तुम कर सकते हो मोगली, क्योंकि मेरी पतनी शेर की गिरफ्त में है, उसको शेर पकड़ के ले गया है और उसको शेर से सिर्फ तुम ही बचा सकते हो नहीं, मैं तुम्हारी कोई भी मदद नहीं कर सकता हूँ तुम मेरा रास्ता छोड़ो, मुझे जाने दो बात को समझो मोगली मेरी मदद सिर्फ तुम कर सकते हो और कोई नहीं मेरे छोटे-छोटे बच्चे है अगर मेरी पतनी को कुछ हो गया तो उनका क्या होगा उनपर तो दया करो मोगली मोगली उसके साथ उसकी पतनी को बचाने चला गया लगता है शेर गुफा में नहीं है अगर अंदर होता तो किसी के चिल्लाने की आवाज जरूर आती अब मैं गुफा के अंदर जा रहा हूँ अगर शेर ने तुम्हारी पत्नी का शिकार नहीं किया होगा तो उसको लेकर अभी आता हूँ अगर शेर आ जाए तो मुझे बता देना मैं भी शेर से लड़ना चाहता हूँ बल्लू और बगीरा मेरा बहुत मजाक उड़ाते हैं उनको भी पता चल जाएगा मैं किसी से नहीं डरता लोग, ये है तुम्हारी पत्नी अब ध्यान रखना शेर फिर से हमला कर सकता है अगर शेर मेरा पता पूछे तो बता देना